स्वागत है आपका पावर ब्रेकफास्ट। नमस्कार, मैं हूं दीपांशु भंडारी। एक्शन के लिए हो जाइए तैयार क्योंकि ढेरों खबरें आ रही हैं और उन खबरों के बीच हम देख रहे हैं कि बाजार आज थोड़े सुस्त मूड में लिख रहे हैं। Global Markets की अगर बात करें तो कल शाम अमेरिकी बाजारों में हमने कमजोरी आते हुए देखी। डाउ उतना नहीं फिसला, सीमित दायरे में ही कारोबार था, बट नैस्डैक और sp500 पर आपने डेफिनेटली दबाव बनते हुए देखा। और साथ ही देख रहे हैं एशिया के बाजारों में भी इस समय आपको काफी कमजोरी आती हुई दिख रही है। एसजीएक्स निफ्टी सवा सौ अंक नीचे इस समय आपको ट्रेड करते हुए दिख रहा है। तो कमजोर ग्लोबल संकेत है। कमोडिटी बाजार में भी आप उतार चढ़ाव का एक्शन बनते हुए देख रहे हैं और रुपए पर भी नजर रहेगी क्योंकि बड़ा एक्शन आरबीआई की तरफ से रुपए को संभालने के लिए आते हुए दिख रहा है। तो इन सब के बीच आपको कहां पर रखनी है नजर, क्या है अहम खबरें, क्या कह रहे हैं Global Markets, ब्रोकरेज रिपोर्ट्स क्या है, ऑफकोर्स कमोडिटी बाजार और इक्विटी मार्केट में कहां मिलेंगे आपको ट्रेड और निवेश के मौके, ये सब बताने के लिए हमें तैयार आने वाले आधे घंटे में। सबसे पहले एक बार Global Markets पर नजर डालते हैं। ये जो सुस्ती का माहौल है क्यों है और कहां पर रखनी है आपको नजर। कुशल गुप्ता है हमारे साथ तैयार। कुशल, गुड मॉर्निंग, बताएं क्या चल रहा है Global Markets में?
Good morning Deepanshu. Global markets देखिए वीकनेस के संकेत ही नजर आ रहे हैं। जिस तरह से एसजीएक्स निफ्टी अभी इंडिकेट कर रहा है करीबन 120 अंकों की गिरावट यहां पर है, बट लार्जली ये कहीं ना कहीं इंपोर्टेड है। आप देखिए अमेरिकी बाजार कल देर शाम आप देखिए 165 अंकों की गिरावट के साथ यहां पर Dow Jones बंद होते हुए नजर आए। एंड ओवरऑल भी अगर आप देखेंगे तो ब्रॉड बेस्ड sp500 यहां पर भी एक से डेढ़ परसेंट तक की गिरावट रही। इनफैक्ट अगर आप नैस्डैक पर फोकस करिए ऑलमोस्ट दो से सवा दो परसेंट तक ये लुढ़कते हुए नजर आए, तो नैस्डैक पर भारी दबाव था। और Twitter इन स्पेसिफिक जिस तरह से Elon Musk ने यहां पर डील करने से बैकआउट किया उसके बाद लगातार ये शेयर दबाव में रहा। इसके पहले भी हमने देखा कि पांच परसेंट तक की गिरावट थी और अब आप देखिए यहां पर कल ग्यारह परसेंट तक की गिरावट Twitter की शेयर में आपको होती हुई नजर आई। इनफैक्ट अर्निंग्स हैवी वीक है, बैंकों के साथ अमेरिका में शुरुआत होने वाली है जिसमें JP Morgan Chase, Morgan Stanley, Wells Fargo, Citigroup जैसे जो कंपनियां हैं वो अपने नंबर्स डिक्लेयर करेगी। आज मोर इंपॉर्टेंटली पेप्सिको के नंबर्स आने वाले हैं, तो यहां पर हमारा बड़ा फोकस रहेगा। साथ ही अगर आप यहां पर देखिए तो जो मंदी की चिंता है वो बाजार पर हावी होती हुई नजर आ रही है और चाइना में जिस तरह से अब वापस से लॉकडाउन रिस्ट्रिक्शंस लगते हुए नजर आ रहे हैं काफी सारे शहरों में, मकाऊ में हमने देखा कि कसिनोज जो है मंडे से यहां पर बंद कर दिए गए हैं। तो कहीं ना कहीं ओवरऑल ये जो संकेत है कोविड के स्केयर है, इन्फ्लेशन की चिंता है, उससे कहीं ना कहीं बाजारों पर थोड़ा सा दबाव आपको कल के सत्र में देखने को मिला। और यूरोपियन मार्केट्स की भी बात करें तो वहां पर से भी मिले जुले संकेत देखने को मिले थे, जिसमें जर्मनी का इंडेक्स स्पेसिफिकली अगर आप देखें तो ऑलमोस्ट डेढ़ परसेंट तक लुढ़कता हुआ नजर आया। हालांकि जो फ्रांस का इंडेक्स है वो करीब आधा परसेंट तक ही की गिरावट यहां पर थी। बट लार्जली आप देखिए यहां पर जो सेटअप अभी नजर आ रहा है, देखना होगा कि आरबीआई के एक्शन के बाद रुपए में आज कैसी चाल रहती है। एंड कच्चा तेल ये 105 डॉलर के आसपास अभी भी बना हुआ है और सीपीआई के आंकड़े तो डेफिनेटली कल कई सारे देशों के आने वाले हैं। आज हमारे सीपीआई के आंकड़ों पर भी बड़ी नजर रहेगी।
ओके, तो ये है आपके लिए इस समय की बड़ी बातें जहां तक Global Markets का सवाल है और यहां पर आपको एक्शन भी भरपूर आते हुए दिखेगा।